Hello friends, welcome to the channel chalo learn karte hai और मेरा नाम है Manisha. तो friends, मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ English grammar के worksheet वन class और टू class के लिए। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया आएगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर सब्सक्राइब भी करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहले है सर्कल द वोवेल्स, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, बच्चों को सर्कल करना है वोवेल्स को, ठीक है। वोवेल्स होते हैं पाँच, ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो वोवेल्स पाँच जो यहाँ पर ए है, फिर बच्चे क्या उसको ढूंढेंगे, ए कहाँ है, ई कहाँ है, उसे वो सर्कल कर लेंगे। इस तरह से बच्चे ढूंढ करके सर्कल करेंगे वोवेल्स को। उसके बाद है circle the vowels in these words. जैसे हमने क्या किया, वर्ड्स दे दिया और उसमें बच्चों को वोवेल्स ढूंढ करके सर्कल करना है, ठीक है। जैसे T A B L E table है, तो इसमें वोवेल कौन है, ए है, ई है। उसी तरह बुक में ओ डबल ओ है तो दोनों हो जाएगा वोवेल। फिर इसमें चेयर में ए है और आई है, हाउस में ओ है और ई है। इस तरह से बच्चे क्या करेंगे, वोवेल्स को ढूंढ करके सर्कल कर लेंगे। अब है सर्कल द प्रॉपर नाउन। अब बच्चों को प्रॉपर नाउन को इसमें सर्कल करना है। जैसे वन class में प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन ये पढ़ाया जाता है नाउन में। प्रॉपर नाउन क्या हो गया, जैसे पर्टिकुलर जो नेम दे दिया गया। प्रॉपर नाउन कॉमन नाउन पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि उसे बच्चों को हम कैसे समझा सकते हैं। ऊपर लिंक में मैंने दे दिया है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं दे, मैंने दे दिया है, आप चेक कर लीजिएगा। तो नेहा किसी गर्ल का नाम है तो इसीलिए नेहा यहाँ पर प्रॉपर नाउन हो जाएगा, ओके। लेकिन अगर गर्ल केवल होती, ठीक है, गर्ल लिखा होता अगर, तो गर्ल क्या था, कॉमन नाउन था, क्योंकि गर्ल में तो सारे जितनी भी गर्ल है सब आ जाते, लेकिन नेहा किसी पर्टिकुलर लड़की का नाम है इसलिए नेहा यहाँ प्रॉपर नाउन हो गया। उसी तरह दिल्ली, दिल्ली भी सिटी का नाम दिया हुआ है, सिटी का नाम दिल्ली है इसलिए दिल्ली भी प्रॉपर नाउन हो गया। और Delhi is the capital of India, तो इंडिया भी प्रॉपर नाउन हो गया, क्योंकि कंट्री का नाम दिया जा रहा है। अगर कंट्री केवल रहता तो वो कॉमन नाउन में आ जाता। फिर है आई लिव इन गोवा, मैं गोवा में रहती हूँ, तो गोवा, ठीक है, गोवा भी किसी सिटी का नाम दिया जा रहा है तो गोवा भी प्रॉपर नाउन हो गया। फिर Ram is a intelligent boy, पर राम जो है वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर नाउन हो जाएगा, क्योंकि नाम बताया जा रहा है यहाँ पर। जबकि बॉय क्या है, कॉमन नाउन है, बॉय प्रॉपर नाउन में नहीं आएगा, बॉय कॉमन नाउन में, जब नाम रख दिया गया तो वो प्रॉपर नाउन। तो इस तरह से बच्चों को प्रॉपर नाउन सर्कल करने के लिए देंगे। अब नेक्स्ट है चेंज द जेंडर। इसमें क्या है, जेंडर को चेंज करना है। जैसे टाइगर का क्या हो जाएगा, tigress, T I G E R E W S, boy का girl, G I R L, husband का wife, W I F E, cock का हैन, फादर का मदर, अंकल का aunt A U N T brother का सिस्टर डॉटर का सन। तो यहाँ पर बच्चों को जेंडर चेंज करना है, ठीक है? ये आप worksheet में डाल सकते हैं। worksheet देने से होता यही है कि बच्चे आसानी से कर लेते हैं और उन्हें काफ़ी सहूलियत होती है किसी चीज़ को भी याद करने में, ठीक है? तो इसी तरह आप worksheet बना के ज़रूर दें बच्चों को English grammar जिससे कि स्ट्रॉन्ग हो उनका। अब मैचिंग में मैंने अपोजिट वर्ड्स डाल दिया है। Buy B Y buy means खरीदना तो सेल मीन्स बेचना होता है। लाफ का हो जाएगा क्राई, लाफ लाफ मीन्स हंसना, क्राई मीन्स रोना, गिव मीन्स देना, टेक मीन्स लेना, तो गिव का टेक। फिर हार्ड, सॉफ्ट, न्यू का ओल्ड, नया का पुराना, लॉन्ग, लॉन्ग का हो जाएगा short, S H O R T short, many का फ्यू, मैनी मैंने बहुत, फ्यू मतलब थोड़ा। तो इस तरह से आप अपोजिट वर्ड्स में मैचिंग भी दे सकते हैं या फिर उन्हें लिखने के लिए भी दे सकते हैं। जो आपको अच्छा लगे वो worksheet बना करके उन्हें दीजिए। हमें तो बस उन्हें याद कराने से मतलब है, जो उनको पसंद आता हो वैसे हमें बना के देना है। फिर है fill in the blanks with a and the. Okay, इसमें ए या फिर एन या फिर द फिल करना है। अब ए कहाँ फिल होता है? जहाँ की कॉन्सोनेंट होता है किसी वर्ड के पहले, और एन फिल होता है जब भी वॉवेल होता है किसी वर्ड के पहले। ठीक है, ए और एन का मतलब एक ही होता है। अब जैसे Neha is eating an apple या फिर ए एप्पल, तो एन एप्पल हो जाएगा। एन इसलिए हुआ क्योंकि एप्पल के पहले ए है जो कि वॉवेल है। ओके, तो यहाँ इसलिए एन का यूज हुआ। अब आई हैव अ डॉग, अब डॉग के पहले क्या है? डी है, तो डी है इसलिए यहाँ कॉन्सोनेंट है, वॉवेल तो है नहीं, तो a dog. I am looking owl, तो ऑल के पहले क्या ओ है यानी कि वॉवेल है, तो an owl. Okay, it is hot in the sun, यहाँ पर द, यहाँ पर द का यूज होगा, it is hot in the sun. अब टिक द करेक्ट आंसर, इसमें क्या करना है, जैसे नाउन है तो नाउन में पर्सन प्लेस एनिमल्स थिंग आता है, ठीक है, पर्सन प्लेस एनिमल्स थिंग को ही हम नाउन कहते हैं। तो उसमें आप बच्चों को ये बता सकते हैं कि कौन सा पर्सन है कौन सा थिंग है। ओके, जैसे टेबल है तो टेबल तो थिंग ही हुआ, पर्सन तो हो नहीं सकता है। तो नॉन लिविंग थिंग्स जो होते हैं वो थिंग में आ जाते हैं। आप इस तरह से बच्चों को बताएं तो टेबल जो है वो थिंग में आ गया, तो यहाँ पर थिंग टिक हो जाएगा। स्कूल है तो स्कूल प्लेस में आता है, स्कूल हो गया, मार्केट हो गया, पार्क हो गया, ये सब प्लेस में आते हैं, तो स्कूल हो गया प्लेस। पेन, पेन हो गया थिंग, काउ हो गया एनिमल, बेबी हो गया पर्सन क्योंकि छोटा बेबी पर्सन में ही आता है, और मदर भी पर्सन। तो इस तरह से आप नाउन को समझा सकते हैं कि पर्सन एनिमल, पर्सन, थिंग, प्लेस, ये सब नाउन कहलाते हैं। तो ये सब नाउन में ही आ जाएँगे, लेकिन सबको अलग अलग क्लासीफाई कर दिया गया है। अब है make plural by adding S और ई एस, मतलब एस लगाकर या फिर ई एस लगाकर आप प्लूरल बनाने को दे बच्चों को, या फिर अगर आप और इजी करना चाहते हैं तो एस ना दे के ई एस दे या ई एस ना दे के एस दे, लेकिन वन class में ई एस दिया जाता है, ठीक है, ई एस वाले वर्ड्स प्लूरल में। जैसे one book two books, one book two books, तो यहाँ एस लगा है। वन बॉक्स थ्री बॉक्सेज, यहाँ पर ई एस लगेगा, ठीक है। मैंने प्लूरल में बताया हुआ है वीडियो में, मैंने वीडियो बनाया हुआ है प्लूरल पे, तो वो मैंने आपको एस का ई एस कहाँ यूज़ करेंगे, आई ई एस प्लूरल बनाने में कहाँ यूज़ करेंगे, आप चाहे तो वीडियो देख सकते हैं, मैं लिंक में भी डाल दूंगी। One fox two foxes, description box में मैं डाल दूंगी। वन class फोर ग्लासेज, ठीक है, इसमें ई एस लगा है, फॉक्सेज में भी E S. One pen five pens, pen में एस लगा है। तो इस तरह से आप दीजिए बच्चों को प्लूरल बनाने के लिए। फिर है राइट द रेमिंग वर्ड्स, इसमें रेमिंग वर्ड्स बनाना है बच्चों को। जैसे आर ए टी रेट तो बी ए टी बैट, इसमें सी ए टी कैट भी आ सकता है। B A double L ball तो T A double L tall, H E N hen तो T E N ten, P I N pen तो T I N tin, B I N bin भी हो सकता है। T O W N town तो D O W N down, P I C K pick, S I C K sick. तो ये हो गया रेमिंग वर्ड। आप इस तरह से रेमिंग वर्ड भी दीजिए उन्हें। इस तरह से क्या होता है कि सारा जो चैप्टर है हमारे बुक का वो कवर हो जाता है एक ही जगह, और बच्चों को भी आराम होता है लिखने में और समझ जाते हैं वो अच्छे से। और इससे क्या होता है कि हमें भी टॉपिक मिल जाता है कि हमें उन्हें क्या पढ़ाना है, क्या क्या एग्जाम में आने वाला है, तो वैसा हम बच्चों को प्रिपेयर भी करते हैं एग्जाम के लिए। फिर है सर्कल द डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, इसमें डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी पढ़ाया जाता है बच्चों को वन class में। तो डिस्क्राइबिंग मतलब किसी नाउन का जब डिस्क्राइब करते हैं तो वो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कहलाता है। जैसे this is a small pen, pen के बारे में हम बता रहे हैं कि वो स्मॉल है या फिर बिग है या फिर रेड है, कुछ भी हम जब उसके बारे में बताते हैं तो वो डिस्क्राइब करना होता है। तो this is a small pen, तो यहाँ स्मॉल जो है वो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हो जाएगा। You are a tall girl, तुम टॉल गर्ल हो, टॉल लड़की हो, तो टॉल भी डिस्क्राइबिंग वर्ड्स में आ जाएगा। माय सिस्टर इज ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुल भी क्या हो जाएगा, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स में आ जाएगा, क्योंकि वो विशेषता बताया जा रहा है कि मेरी सिस्टर सुंदर है। फिर my father is very intelligent, तो इंटेलिजेंट भी क्या हो जाएगा, आपको आ जाएगा डिस्क्राइबिंग वर्ड्स में।
अब है सर्कल द डूइंग वर्ड्स. इसमें डूइंग वर्ड्स जैसे एक्शन वर्ड्स को डूइंग वर्ड्स कहते हैं। ओके, जैसे आई ड्रिंक मिल्क, तो मैं दूध पीती हूँ, तो ड्रिंक यहाँ पर हो गया डूइंग वर्ड्स। ठीक है, आप डूइंग की जगह एक्शन भी लिख सकते हैं, तो ये हो गया doing words. You are watching TV, watching भी क्या हो जाएगा, डूइंग वर्ड्स में आ जाएगा। My brother is going to Patna, मेरा भाई पटना जा रहा है, तो गोइंग भी क्या हो जाएगा, डूइंग वर्ड्स में आ गया। Star sign in the sky, तो साइन भी क्या हो गया, डूइंग वर्ड्स में, यानी वर्ब जिसको कहते हैं, वर्ब कह लीजिए, एक्शन वर्ड्स कह लीजिए या डूइंग वर्ड्स कह लीजिए, एक ही चीज़ है। तो star sign in the sky. तो इस तरह से हम बच्चों को बना करके देंगे worksheet और उनका सारा कॉन्सेप्ट English grammar से रिलेटेड है, जो भी उन्हें पढ़ना है वो हम क्लियर करेंगे worksheet के जरिए। ओके,
तो आई होप friends मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और फिर शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस बनाते रहती हूँ बच्चों के लिए। और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कई सारे वीडियो के लिंक डाले हुए हैं, प्लेलिस्ट के लिंक डाले हुए हैं, आप जिसे भी वॉच करना चाहे, जिस वीडियो को वॉच करना चाहे आप वहाँ से वॉच कर सकते हैं। ओके ओके फिर thank you, thanks for watching.